पुईशर जिम खाना के अस्थापना दिवस पर नेताजी सुभाज चन बोस्ष और हिंदू हिंदे सम्राक बाला सावठाकरी की जैनती भी मनाई गई इस उसर पर ब्याक्यान और रक्डान सिविर का भी आईयोजन गया। पुइसर जिम खाना में अस्तापना दिवस के उपलक्ष में चार दिवसी कारे क्रम का आयुजन किया गया है। इस अंसर पर उत्तर मुंबई के भाजपा सांसत गुपाल सेटी पुईसर जिम खाना के तरफ से समाज में उत्किष्ट कारे करने वाले लोगों का सम्मान किया। गोपाल सेटी जी ने इस अंसर पर सिस्टम में चल रहे खामियों पर भी अपनी आवाज को बुलंद किया। यूती नहीं है लेकिन बाड़ा साब बाड़ा साब है ना तो उनकी जैनती कोई से जिम खाना के मात्यम से हो रहा है इस साल भी वहा है अगले साल भी होगा। आप सिस्टम की कुछ खामियां उजागर कर रहे हैं लेकिन कई बार आप प्लिक दोमें में भी बोल चुके अधिकारियों को भी बता चुके हैं लेकिन आधार महिला आधार वहन की जो बात है अंदौलन भी किया लेकिन अभी तक उस पर कोई सुदिन ने लिए जब घर के लोगी उसमें सामिल होते हैं तो थोड़ी परिशानी होते हैं तकलिफ होता है सिस्टम हमारा कैसा चल रहा है देखो लोगों का खुद का बनाया हुआ घर तोड़ रहे और कोट ने बोला के जो बच्चे फुटपाट पर पड़े हैं उनको आप लाकर अच्छी सुईदा द तो मेरी लड़ाई इसके लिए मेरा फंडमेंटल लड़ाई है नया व्यवस्था को लेकर भी आपने कुछ अभी बाते कई जिया उसमें भी कई खामिया है तो आप सत्ता में भी बैठे हैं तो इस तरह से आने वाले जिनों में उसके सुलहार लाया है मैं लड़ रहा हुआ को पुरिष के पास इतना सफ़तानी देना चाहिए जो रिटायर जैस्थ को उसमें रखो उन्होंने चांडबीन करना चाहिए बरबर लगाए तो फिर उसको लगा दो देखे गलत करने वालों को बख्ष को नहीं चाहिए मैं उनका समर्तान नहीं करता हूं लेकिन साथ- कमिटी बनाई प्रकार के केस में मको का लगाना कितना हुषित है उसका चाहिन बीन करने के बाद में फिर मको का लगेगा यह निर्णे वा तो मैं लड़ता हो तो उसका सफलता तो मिलती है यह सारे कभिया आप देखेंगे सफलता मुझे मिलेगी मैं साही बाबाय नगर का वा सब्सक्राइब करते हैं और उसी तरह से शाम को जैसे हम लोग काफी वर्षों से व्याख्यान का कारेक्रम करते हैं तो आज प्रवेशब भुईर जी ने आके सुबाश्चंद्रगुन जी और स्वर्गयवाला साइब ठाकरी जी के बारे में अपना वक्त दान किया और हमारे गोपल शिटी जी जो खासदार है और मेक्त और भी है उन्होंने अपना मनोगत यहां पे वेक्त किया है और उन्होंने हमसे आशा रखी है कि पोजिसर जी मिखाना और भी अच्छे और बड़े काम करने चाहिए और मैं हमारी पूरी कमिटी की तरफ से यह एनाउंस करता हूँ कि हम सारे साथ में मिलकर जो भी दोपल शिटी जी की आशा है वो पूरना करने की कोशिश करेंगे